Clover का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Clover जो है वो इस तरीके का दिखने वाला एक तीन पत्तों वाला घास होता है और ऐसा भी माना जाता है कि इस घास में आम तौर पर तीन पत्तियां होती हैं, लेकिन कभी-कभी चार पत्ती वाला भी ये घास हो जाता है और जिस भी व्यक्ति को चार पत्ते दिखाई देते हैं या चार पत्ती वाला घास मिल जाता है उसे लकी समझा जाता है या कोई लकी व्यक्ति होता है उसे ही ये घास जो है चार पत्ती वाला दिखाई देता है या मिलता है। तो इस तरीके का दिखने वाला जो ये घास होता है इसे Clover कहा जाता है। जैसे आप ये कहें कि उसे एक चार पत्ती वाला तिपतिया घास मिला और उसे विश्वास था कि यह उसके लिए सौभाग्य लाएगा, तो आप कह सकते हैं she found a four leaf clover and believed it would bring her good luck. या फिर आप कहना चाहें कि मैदान हरे तिपतिया घास के कालीन से ढका हुआ था, तो आप कह सकते हैं the field was covered with a carpet of green clover. या फिर अगर आप ये कहना चाहें कि मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार के लिए उन्होंने अपनी बगीचे में तिपतिया घास लगाया, तो आप कह सकते हैं he planted clover in his garden to improve the soil quality.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।